नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज का हमारा विषय है धनु राशि का दिसंबर 2019 का राशिफल। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि धनु राशि के जातकों के लिए दिसंबर का माह क्या लेके आया है। मेरा ये राशिफल आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। यह केवल एक साधारण गोचर फल है, आप इसको प्रिडिक्शन ना माने। आपके समूह के धनु राशि की कुंडली है। धनु राशि की कुंडली में चंद्रमा विद्यमान है। अगर आपकी नौ नंबर की राशि में चंद्रमा बैठा है तो आपकी धनु राशि बनती है। धनु राशि में सबसे पहले हम ग्रह गोचर देखें तो राहु महाराज जो हैं, मैंने आपको एक बात कही कि आप मेरे इस राशिफल को प्रिडिक्शन ना माने, क्योंकि राशिफल ये बताता है कि गोचर में ग्रह कहाँ चल रहे हैं और प्रिडिक्शन के लिए जरूरी होता है कि गोचर और आपकी कुंडली की दशा मिलाई जाए। जब गोचर के संग आपकी कुंडली की दशा मिलेगी तो आपकी जाके एक फुल प्रिडिक्शन बनेगी। गोचर इस बात का संकेत देता है कि आपका काम होने के समय आ गया है और अगर उस समय आपकी कुंडली की दशाएं भी अनुकूल हुई तो निश्चित रूप से वो घटना घटेगी। इसलिए मैंने आपसे कहा है कि कहीं आप मेरे इस गोचर को प्रिडिक्शन ना मान लें, इसलिए इसका सावधानी रखें। हम इसका अगर हम देखें कि ग्रहों की क्या स्थिति है धनु राशि के जातकों के लिए, तो सप्तम भाव में राहु महाराज विद्यमान है, तुला राशि में मंगल व बुध हैं। आगे चलकर बुध जो है पंद्रह दिसंबर को वृश्चिक राशि में चले जाएंगे सूर्य देवता के साथ, और आगे चलकर सोलह दिसंबर को सूर्य भी जो है धनु राशि में चले जाएंगे। मंगल जो है वो पच्चीस दिसंबर को वृश्चिक राशि में प्रवेश कर जाएंगे। सूर्य जब धनु राशि में प्रवेश करेंगे तो वहां उस समय देवगुरु बृहस्पति, शनि महाराज और केतु विद्यमान होंगे। सूर्य के बाद पच्चीस दिसंबर को बुध भी जो है धनु राशि में आ जाएंगे। और जो आपके लाभ भाव के स्वामी शुक्र है वो पहले तो धनु राशि में रहेंगे पंद्रह दिसंबर तक और उसके बाद वो जो है धन भाव में आ जाएंगे। अब हम देखते हैं इसका प्रभाव धनु राशि के जातकों को इस गोचर का क्या लाभ मिलने वाला है। सबसे पहले आ गया विवाह का समय, क्योंकि कुंडली के सप्तमेश बुध भी लगन पर है और लग्नेश गुरु भी लगन पर हैं और शनि महाराज भी देख रहे हैं। ज्योतिष में अगर गुरु व शनि किसी भाव को देखते हैं तो उस भाव से संबंधित घटना जरूर घटती है और ज्योतिष और विवाह के लिए तो जरूरी है कि गुरु व शनि की दृष्टि सप्तम भाव पर हो, तो इसलिए धनु राशि के जातकों का विवाह का समय आ गया। अगर हम बात करें प्रेम संबंधों की, तो पंचमेश मंगल आपके ही एकादश भाव में विराजमान है और उनकी दृष्टि है पंचम भाव पर एक दो तीन चार पाँच छः सात, उनके साथ सप्तमेश बुध की भी युति है। हो सकता है कि धनु राशि के वो जातक जो प्रेम संबंध में थे, हो सकता है कि इस ये जो गोचर आया है विवाह का, उनका इस समय प्रेम विवाह हो जाए। तो प्रेम संबंधों के लिए बड़ा पॉजिटिव समय है। अगर आपके बीच में कोई गलतफहमी भी चल रही थी, कोई अंडरस्टैंडिंग की कमी हो गई थी, तो ये गोचर उस कमी को पूरा कर देगा। विद्यार्थी वर्ग के लिए अच्छा है कि पंचमेश अपने भाव को देख रहे हैं और विद्या का कारक बुध भी उनके साथ है, उनका पढ़ाई में मन लगेगा। वो अगर अपने इम्तिहान वगैरह की तैयारी कर रहे होंगे तो बहुत अच्छी तरीके से तैयारी करेंगे, उनका रिजल्ट भी अच्छा आएगा।
संतान सुख के लिए समय बड़ा उत्तम है। आप अपनी संतान के लिए प्लान भी कर सकते हैं। संतान से संबंधित आपकी कोई चिंता थी तो उस चिंता का निराकरण भी हो जाएगा। धन संबंधी मामलों की बात करें तो सबसे पहले आप देखिए कि लाभेश शुक्र की जब माह का आरंभ होगा तो लाभेश शुक्र की शनि के साथ युति होगी। आगे चलकर शुक्र जो है वो धनभाव में चले जाएंगे। इस प्रकार धन संबंधी मामलों में धनु राशि के जातकों के लिए पॉजिटिव है। उनका कहीं पैसा रुका हुआ था वो भी आ सकता है, उनकी कोई पेमेंट बकाया थी वो भी उनको मिल सकती है। इस प्रकार धन संबंधी मामलों में टेंशन की कोई जरूरत नहीं है। सुख समृद्धि के और मांगलिक कार्यों के कारक शुक्र जो है आपके कुटुंब भाव में विराजमान है और अपने मित्र शनि की राशि में है। आपके परिवार में कोई काम मांगलिक कार्य होगा, किसी का जन्म हो सकता है या किसी का विवाह आदि हो सकता है। 16 दिसंबर के बाद आपके जो भाग्य सूर्य है वो लगन में विराजमान हो जाएंगे, तो आपको भाग्य का भी पूरा साथ मिलेगा। पंचमेश मंगल की दृष्टि आपके षष्ठ भाव पर है। 1 2 3 4 5 6 7 8। मंगल की दृष्टि होना इस बात का संकेत है कि अगर आपकी धनु राशि के जातकों की दिसंबर माह में कोर्ट केस से संबंधित कोई डेट आती है तो वो उसमें आपको पॉजिटिव रिस्पांस मिल सकता है। तो ये सब थी धनु राशि के जातकों के लिए पॉजिटिव बातें। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको सावधानियां क्या-क्या रखनी है। पहली सावधानी, क्योंकि कुंडली में आपके लगन में बहुत सारे ग्रहों का जमावड़ा हुआ है, कोई चार, चार पांच ग्रह बैठे हुए हैं, जबकि ये उचित है कि आपका लग्नेश स्वराशि का है, चतुर्थेश स्वराशि का है, धनेश और लग्नेश की युति है, इसलिए आपकी जो वर्तमान नौकरी है उसमें तो प्रॉब्लम नहीं आएगी। पर उसका मतलब ये नहीं है कि आप अपनी वर्तमान जॉब को दिसंबर माह में बदलने का सोचें। पहली सावधानी, आप अपनी जॉब ना बदलें। दूसरी सावधानी, दिसंबर के माह में कई ग्रहों का प्रभाव आपकी कुंडली पर है, इसलिए आप कोई नया काम शुरू ना करें। अगर आप नौकरी के क्षेत्र में हैं तो भी सावधानी बरतें, और अगर आप व्यापार करते हैं तो इस बात का ध्यान रखें कि व्यापार में कोई बड़ा निवेश ना करें और जल्दबाजी में किसी प्रकार का कोई निर्णय ना लें। दाम्पत्य जीवन का जो भाव है उसमें राहु महाराज विद्यमान है और उसके ऊपर इतने सारे ग्रहों की युति इस बात का संकेत देती है कि आप दाम्पत्य जीवन में सावधानी रखें, पति पत्नी में कोई विवाद हो सकता है और कोई छोटी सी बात जो है बहुत बड़ी बन सकती है। सरकार का कार्य सूर्य पहले द्वादश में रहेगा और उसके बाद लगन में रहेगा। दोनों जगह सूर्य की स्थिति पॉजिटिव नहीं है, इसलिए अगर आप गवर्नमेंट जॉब में हैं तो अपने काम में ऑफिस में सावधानी से रखें, अपना काम समय पर पूरा करें, ऑफिस समय पर जाएं और ध्यान रखें कोई आपकी कंप्लेंट ना कर दे। साथ ही अगर आपका सरकारी कार्यालय में कोई कार्य पड़ता है तो इस समय ये पोजीशन जो सूर्य की इस बात का संकेत दे रही है कि उस कार्य में आपको सफलता नहीं मिल पाएगी, क्योंकि सूर्य की पोजीशन तब जाके पॉजिटिव होगी जब सूर्य कुंभ राशि में आएंगे। अगर आप बिजनेस करते हैं और बिजनेस में आपकी कोई पार्टनरशिप चल रही है तो उस पार्टनरशिप में सावधानी रखें, क्योंकि पार्टनरशिप में <clears throat> आपका कोई विवाद हो सकता है। धनु राशि में अगर हम बात करें तो ओवरऑल ये खर्चों का व यात्रा का समय है कि आपके खर्चे भी होंगे और आपकी काम के सिलसिले में जगह-जगह यात्राएं भी होंगी।
अब हम बात करते हैं कि धनु राशि के जातकों के लिए शुभ तिथियां कौन सी हैं। जब चंद्रमा आपका धनु राशि में, कुंभ राशि में, वृषभ राशि में, मिथुन राशि में, कन्या राशि में वो तुला राशि में होगा, वो चंद्रमा पॉजिटिव होगा। ज्योतिष शास्त्र में कहते हैं अगर चंद्रमा पॉजिटिव हो और उस समय हम कोई कार्य करें तो उसकी संभावना ज़्यादा सफल होने की संभावना अधिक हो जाती है। आप वो शुभ तिथियां नोट करें जिसमें आपका चंद्रमा पॉजिटिव होगा। तीन व चार दिसंबर, दस व ग्यारह दिसंबर, बारह व तेरह दिसंबर, चौदह व उन्नीस दिसंबर, बीस व इक्कीस दिसंबर, बाईस व छब्बीस दिसंबर, सत्ताईस व तीस दिसंबर व इकतीस दिसंबर वो शुभ तिथियां हैं जब आपका चंद्रमा पॉजिटिव होगा। इस दिन आप कोई महत्वपूर्ण कार्य करना चाहें, किसी से मुलाकात करना चाहें, कोई यात्रा करना चाहें, कोई एग्रीमेंट करना चाहें, लंबे समय से कोई कार्य करना चाहते थे तो उस कार्य के लिए अगर आप इन तिथियों का चयन करेंगे तो आपके लिए वो समय पॉजिटिव होगा। अब मैं आपको अशुभ तिथियां बता रही हूँ जब चंद्रमा या तो चौथे घर का या आठवें घर का या बारहवें घर का होगा, चंद्रमा या तो मीन का होगा या कर्क का होगा या वृश्चिक का होगा, तो ये चंद्रमा नेगेटिव होगा। हो सके तो इन तिथियों में कोई महत्वपूर्ण कार्य ना करें, यात्रा ना करें, अपनी हेल्थ का ध्यान रखें और वाहन सावधानी से चलाएं। वो अशुभ तिथियां आप नोट कीजिए। पाँच व छः दिसंबर, सात व पंद्रह दिसंबर, सोलह व तेईस दिसंबर, चौबीस व पच्चीस दिसंबर वो अशुभ तिथियां हैं जब चंद्रमा आपका पॉजिटिव नहीं होगा। इस प्रकार धनु राशि के जातकों के लिए, जो जातक के लिए अगर हम बात करें, ओवरऑल एक ऐसा समय है कि आपका महीना अच्छा जाएगा, घर में मांगलिक कार्य होंगे, जो विवाह योग्य जातक है उनका विवाह हो सकता है, प्रेम संबंधों के लिए समय उत्तम है, धन संबंधी मामलों में सफलता मिलेगी, पर कुछ एक मामलों में सावधानी रखने की जरूरत है कि धनु राशि के कोई जातक जो लंबे समय से अपनी जॉब बदलने का सोच रहे थे, अभी ये कोशिश करें अभी जॉब ना बदलें, जॉब बदलने का समय नहीं आया। व्यापार में किसी बड़े इन्वेस्टमेंट से बचें, कोई नया काम ना शुरू करें और सरकार से जुड़े कामों में सावधानी रखें, क्योंकि अगर हमारी कुंडली में थोड़े से ग्रहों की स्थिति नेगेटिव है गोचर में, तो ऐसी स्थिति में हमारे लिए जरूरी है कि हम अगर थोड़ी सी सावधानी बरतें तो हम बहुत अधिक लॉस से बच सकते हैं। कई बार क्या होता है कि हम फॉर एग्जाम्पल क्या करते हैं कि अचानक हमने कोई डिसीजन ले लिया और गोचर में वो स्थिति बदल चुकी है और हमने डिसीजन ले लिया जॉब बदलने का, और गोचर में स्थिति नेगेटिव आ गई, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा कि आपने जॉब ज्वाइन करने के बाद भी हो सकता है आपको फिर उस जॉब को बदलना पड़े। इसलिए अगर आप जॉब जैसे बदलने के बारे में कुछ सोच रहे हैं तो निश्चित करें कि पहले आपके लिए गोचर बिल्कुल परफेक्ट है। अगर गोचर परफेक्ट है तो आपकी दशा आने पर आप जॉब बदल के लाभ उठा सकते हैं, लेकिन अगर गोचर बिल्कुल नेगेटिव जा रहा है तो दशा आने पर भी आपको पूरा लाभ नहीं मिलेगा, क्योंकि कुंडली में जब गोचर आ जाता है और दशा, गोचर और दशा जब दोनों मिल जाती हैं तो उसके बाद कुंडली की एक प्रिडिक्शन होती है और वही प्रिडिक्शन का फल आप लोग को मिलता है। इसके साथ ही दर्शकों, अपना वीडियो समाप्त करने से मेरी, मेरे से पहले मेरी आप सबसे प्रार्थना है कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाएं और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।